अगर इश्वर है तो इसे दुनिया में राक्षस भी होते हैं जहां जहां पॉजटिव है वही नेगटिव भी होता है अज जो कहानी हम आपको दिखाने जा रहे हैं उसे देखने के बाद आपकी आँके खुली की खुली रह जाएंगे जहां घर में ऐसा बच्चा पैदा हु जिसे देखने के लिए हजारों के संख्या में लोग आए लेकिन जो आए वो कभी भी इस बच्चे के चेहरे को भूल नहीं पाए तो चलिए क्या है और कहां का है पूरा मामला आपको दिखाते हैं दोस्तों आप बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंताक विल दोस्तों जब भी किसी के घर में कोई नया बच्चा आता यानि कि कोई नया सदस से आता है तो इस घर का माहौल बहुत ही खुशनुमा होता है ये अपने भी अपने घर में फील क्या होगा और हमने भी देखा है लेकिन आज हम आपको जहां के कहानी सुनाने जा रहे हैं वहां का मामल ही अलग है यह कहानी है बिहार के गाउं के गोर से सुनियेगा और अगर डर लगे तो पानी पी लीचेगा दोस्तों इस घर में एक बच्चे ने जन्म लिया आपको लग रहागा कि यह तो अच्छी बात है बच्चे का जन्म लेना तो शुब बात होते है लेकिन यहां पर काफी है कि यह बहुत ही अलग बच्चा है दोस्तों आज हम आपको इस बच्चे के कहानी बताने जा रहे हैं आप देख सकते हैं कि यह बच्चा कितना अलग देखता है यह अभी सहीं कितना बड़ा देखना लगा है इसके चेहरे को आप जरा ध्यान से देखे वाकई में य बच्चा अलग ही देखता है दोस्तों आसपास के गाउं में ये बात फैल गई इतना ही नहीं सब ने इस बच्चे को शैतान का बच्चा भी कहना शुरू कर दिया वाकरी में इस बच्चे को देखकर कोई भी डर जाएगा लेकिन आप देखिए कि यहाँ पर कैसे ये बच्च सबको देख रहा है लेकिन कहने की शुरूआते इस बच्चे के मरने के बाद शुरू है दोस्तों माना जाता है कि जब इस बच्चे की मौत हुई उसके बाद से इस गाउं में तांड़ मचाना शुरू कर दिया जियां अमावस की रात इस बच्चे की मौत हुई और उसके बाद से इस शैतान के बच्चे ने सब को परिशान करना शुरू कर दिया। दोस्तों कई सारे लोग आए इस बच्चे की आत्मा को शांत करने के लिए लेकिन आज तक परिनाम अच्छा नहीं निकला। माना जाते हैं कि ये बच्चा आज भी कई जगों पर आता है। जियां मरे हुए बच्चे की आत्मा यहां के स्थानिये लोगों ने कई बार देखिये है। कहते हैं कि ये बच्चा मरने के बाद भी सब को परिशान कर रहा है। इस घर की महिला की बाद सुनें तो ये कहते हैं कि बच्चा कई बार इनके घर के अंदर आ जाता है। और उसके बाद इन लोगों को परिशान करता है। इतना इने ये महिला कहते हैं कि ये बच्चा कई बार इनका गला भी दबाने के कोशश करता है। रात में जब पूरी दुनिया सोती है तब है इस बच्चे की आत्मा आकर घर के सारे सामान को फिकने लगते है। वाकई में ये चीज़ें सुनके ही डर लगने लगता है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसे कुछ लोग इस बच्चे को ढूनने के लिए निकले हैं। ये देखिए कि कैसे यहाँ पर बार बच्चे के रोने की आवाज आ रही है। लेकिन जब ये कुछ लोग उस आवाज के पीछे पीछे चलने लग जाते हैं तो उसके बाद जो इन्हें देखता है वो वाकई डरावना है। दोस्तों ये देखिए कैसे यहाँ पर बच्चे आवाज किसके आ सकते हैं। इस सुनिए कैसे बार बार अजीबो गरीब आवाजें आ रही हैं। तबी तो गाउं के लोग इस घर के आसपास भी नहीं आते हैं। यहाँ के लोगों का मानना है कि ये बच्चा न तो इन है नहीं इनके परिवार के किसे बे इनसान को आने वाले समय में खुश रहने देगा। कहा यहाँ तक जा रहा है कि ये बच्चा इतना खतरनाग है कि लोगों को डरा डरा कर ये जान ले लेता है। आप सूचिए कि अ इनकोर देखकर वाकई में लगता है कि इन्होंने बहुत तकलीफें जहे लिया है यह बार बार कहते हैं कि मुझे बेज घर को छोड़के जाना है चान्ते हैं क्यों? क्योंकि यह बहुत बुरी तरह से डर गई है अगर ये डरी नहीं होती हैं तो भला अपने घर को छोड़ने की बाद कोई क्यों ही करता लेकिन बड़ा सवाल ये है कि आखर क्या वाकई में मरने के बाद आत्मा जिन्दा रहती है क्या वाकई में आत्मा आपको परिशान कर सकते है आईए जानने की कोशिश करते हैं कि क्या वाकई में भूत होते हैं डर या भै इसका सामना हर इनसान करता है क्या वाकई कोई चीज हमें डराना चाहते है या फिर मस्तश्क भ्रहम पैदा कर हमें असुरक्षित महसूस कराता है असाधरन घटनाओं का वैग्यानिक अध्यान करने वाली पैरसाइकलोजी इसी डर का जवाब खोजने की कोशिश कर रहे है वकिंगम शायर न्यू यूनिवसिटी में मनुविग्यान विभा के प्रमोग डॉक्टर कायरन ओकीफ कहते हैं पैरसाइकलोजी में मुख्य रूप से तीन प्रकार की रिसर्ट शामिल है पहला इलाका है विचित्र किस्म का आभास इसमें टेलिपिथे पहले से आभास होना या परुक्ष दर्शन जैसी चीज़े आते हैं दूसरा है मस्तश के जरिये कोई काम करना जैसे बिना छुए चम्मच को मोड़ देना तीसरा है मृत्यों के बाद का समबाद जैसे भूत प्रेत या आत्माओं से समबाद औस साधरन घटनक्रम से जोड़े मनोविग्यान को समझने के लिए वैग्यानिक नियूरो साइंस की भी मदद ले रहे हैं औस सामाने परिस्थितियों में कई बार हमारी आँखे अलग धंग से व्यभार करती हैं कम रोशनी में आँखों की रेटिनल रॉड कोशिकाएं सक्रिय हो जाती हैं और हलका मुड़ा हुआ सा नजारा देखता है डॉक्टर ओकीफ के मताबिक आँख के पुतली को बेहत कोने में पहुँचा कर अगर हम आखरी छोर से कोई मूवमेंट देखें तो बहुत साफ नहीं देखता है डिटील भी नजर नहीं आते हैं सिर्फ काला और सफेध ही दिखाई देता है इसका मतलब साफ है कि रॉड कोशी काएं रंग नहीं देख पा रही है हो सकता है कि ऐसी परुस्तितियों में हमारा मस्तिश्क सूचना के अभाब को भरने की कोशश करता हो दिमाग और सूचना को किसी तारकिक जानकारी में बदलने की कोशश करता है हमें ऐसा लगने लगता है जैसे हमने कुछ वेचितर देखा है तरक के अधार पे हमें लगता है कि शायद कोई भूत है ऐसे भले ही कुछ पलों के लिए होता हो लेकिन इसके बाद इंसान के भीतर हलचल शुरू हो जाते है सांस तेज चलने लगते है धरकन तीज हो जाते है शरीर बेहत चौक करना हो जाता है कुछ लोगों को बहुत ज्यादा डर लगता है और कुछ को बहुत कम वग्यानिक इसके लिए मस्तेश्क में मौजूद नियूरो ट्रांस्मिटरों को जिम्मेदा ठहराते है वग्यानिकों के मताबिक जिस तरह हर व्यक्ति में भावनाओं का स्तर अलग-अलग होता है वैसा ही डर के मामले में भी होता है उकीफ कहते हैं डरावने माहौल में कुछ लोगों के मस्तेश्क में डोपमीन का रसाव होने लगता है इसके चलते उन्हें मज़ा आने लगता है जिबकि बाकी लोग बुरी तरह डर रहे होते हैं वग्यानिकों के मताबिक बच्पन में खराब अनभावों का भी डर से सीधा संबंद है अकसर भूतिया कहानिया सुनने वालों या हॉरर फिल्म देखने वाले लोगों के जहन में ऐसी आदें बस जाते हैं और जब भी कोई असाधारन वाक्या होता है तो ये स्मृतिया कूदने लगते हैं जब हम कोई पुरानी जरजर इमारत देखते हैं जहां अंधेरा हो आसपास कोई आबादी ना हो तो हमें भ entries का ऐसा सोने लगता है वाग्यानिकों के मताबिक ज्यादा तर हॉरर फिल्मों में ऐसी इमारतों को भूतिया बिल्डिंग के रूप में पेश किया गया है यह जानकारी हमारे मस्तिशक में बैठ चुकी है ऐसी इमारत देखते ही हमारा मस्तेश्क हॉरर फिल्मों के स्मृति सामने रख देता है। डर पैदा कर मस्तेश्क ये चेतावनी देता है कि इस जगा खत्रा है, जान बचाने के लिए यहां से दूर जाना चाहिए। इसके बाद धड़कन तेज हो जाती है और पूरा बदन ज खैलने लगेगी। उसके बाद उस इमारत में जो कुछ भी सामाने धंग से घटेगा, वो डरावना महसूस होने लगेगा। लेकिन क्या भूत होते हैं? इसके जवाब में ओकीफ कहते हैं कि कल्पना और भूतों पर विश्वास या विचेत्र परस्थतियां, इनके संयोग से ऐसा अभास होता है कि जैसे हमारे अलावा कोई और भी है, जिबकि असल में कोई और होता ही नहीं है, लेकिन किसी चीज को बिना चुए उसमें हलचल कर देना, या फिर पुरुवा भास या टेलेपैथी जैसे वाक्य अभी साइन्स को हैरान कर रहे हैं। उकीफ जानते ह कि मस्तिश के कुछ विलक्षन शक्तियां अभी विज्ञान के दाएरे से कोसो धूर हैं। दूस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।